हेलो नमस्ते friends welcome back to my channel welcome to another new blog. I hope कि आप सब लोग भले चंगे हैं हम लोग भी ठीक ठाक है। आज का दिन है फ्राइडे और अभी मॉर्निंग का टाइम है फाइव ए एम। अभी से मैं अपना ब्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ और आज का ब्लॉग होने वाला है बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत कुछ मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो ब्लॉग को जो है आप लोग एंड तक देखते रहिए। तो चलिए ब्लॉग को स्टार्ट करते हैं। और बहुत दिन बाद मैं पाँच बजे उठी हूँ और अभी बैल्कनी पे खड़ा होकर मैं पानी पीते पीते बाहर का व्यू देख रही थी, बहुत ही सुंदर लग रहा था। और आप लोगों को भी थोड़ा सा मैंने दिखाया है, बहुत ही अच्छा है ना। तो सुबह सुबह जब भी मैं उठती हूँ पानी पीते पीते या ब्रश करते करते थोड़ा सा मैं बालकनी पे खड़ा हो जाती हूँ। मुझे जो है बाहर का व्यू बहुत ही अच्छा लगता है, ग्रीनरी मुझे बहुत ही पसंद है। तो और मेरा बालकनी से जो है ग्रीनरी ही ग्रीनरी दिखते हैं तो बहुत ही सुंदर लगते हैं। और अभी तक जो है सनराइज़ भी नहीं उठा, सनराइज़ भी नहीं हुआ था और बाढ़ भी इधर उधर उड़ रहा था, लगता है वो लोग भी अभी जस्ट सो के उठा है। तो देखिए अभी मैं मॉर्निंग का काम स्टार्ट कर दिया है। हस्बैंड और सोनू अभी तक सो रहा है तो उन लोगों का उठने के पहले जो है मैं मॉर्निंग का काम सब ख़त्म कर दूँगी, नहीं तो उठने के बाद जो है चाय पानी सोनू को ब्रश कराना होता है, उसके बाद जो है खा दूध पिलाना, उसके बाद पढ़ा पढ़ने के लिए बिठाना, वो सब करते करते जो है सुबह का काम में देरी हो जाती है और ख़ुद को या सोनू को ज़्यादा मैं टाइम नहीं दे पाती हूँ। उसके लिए आज से जो है मैंने मॉर्निंग को फाइव बजे उठना स्टार्ट किया है। तो सब काम जो है बहुत ही जल्दी जल्दी ख़त्म हो जाएगा और दो बेटों को और मुझे दोनों को ही बहुत ज़्यादा टाइम मिल जाएगा। तो देखिए यहाँ पर जो है सुबह को मैंने क्लीन कर लिया था। तो सुबह सुबह जो है मैं डाइनिंग एरिया को अच्छे से क्लीन कर लेती हूँ। ये मेरा फ्रंट एरिया है तो जब भी घर पे गेस्ट आते हैं बिल्कुल ही दिखने में अच्छा नहीं लगता है। इसके लिए सबसे पहले उठ के मैं डाइनिंग एरिया को क्लीन कर लेती हूँ, बाकी उसके बाद जो है मैं क्लीन करती हूँ। तो देखिए अभी जो टीवी यूनिट को भी थोड़ा सा मैं क्लीन कर रही थी क्योंकि यहाँ पर जो है ना छोटा छोटा मकड़ी का जाला हो गया था। एक दो दिन बाद बाद ही करती हूँ, पता नहीं ये छोटे छोटे मकड़ी कहाँ से आ जाते हैं, तो बहुत ही गंदा हो जाते हैं। तो देखिए ये सब साफ़ सफाई करने के बाद जो है मैं आ गई थी सीधा किचन पे और अभी मैं बनाने वाली हूँ ब्रेकफास्ट। तो कल का थोड़ा सा राइस रह गया था तो मैं इसे फेंकूँगी नहीं, आज कुछ अलग टाइप से बनाऊँगी। तो वही अभी रेसिपी आप लोगों के साथ मैं शेयर करूँगी। तो जब भी राइस रह जाता है रात का मैं तो फेंकती नहीं हूँ, इस तरह से करके या थोड़ा सा अलग करके हम लोग ब्रेकफास्ट में खा लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो है मैंने टू टीस्पून के करीब कार्ड ले लिया था और एक एक करके जो है कार्ड के अंदर मैं बेसिक मसाला ऐड कर रही थी। सॉल्ट, टर्मरिक पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, हल्दी पाउडर एंड थोड़ा सा मैंने मिर्चा पाउडर ऐड कर दिया था। अभी जो है ये एक साथ मिक्स कर लेना है। और ये देखिए आज ऑमलेट को ना थोड़ा सा अलग टाइप से बनाऊंगी क्योंकि ये ऑमलेट जो है मुझे देखने में बहुत अच्छा लगता है, बट कभी भी मैंने ट्राई नहीं किया है, आज मैंने किया है।
तो थोड़ा सा गलती हो गया था तो बाद में मैं बताऊंगी क्या हुआ था। और अभी चलिए राइस को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले कढ़ाई पे मैंने ऑयल डाल दिया था, उसके बाद थोड़ा सा मैंने यहाँ पर ऑनियन ऐड कर दिया था। ऑनियन के बाद यहाँ पर थोड़ा सा मैंने टोमेटो ऐड कर दिया है और जो मसाला मैंने ऐड करके रखा था वो ऐड कर दिया था। और मसाला को भूनने के बाद जो है राइस को मैंने यहाँ पर फ्राई फ्राई कर लिया है। तो देखिए ऑमलेट जो है अच्छे से नहीं बना था, तो जो अंदर जो येलो वाला होते हैं ना वो थोड़ा सा मतलब पलटने के बाद फट गया था, तो इस तरह सा हो गया था। तो देखिए ये थाली मैंने सजा लिया है मॉर्निंग का ब्रेकफास्ट का। तो आप लोग भी आ जाइए हम लोग के साथ फटाफट ब्रेकफास्ट करने के लिए। तो अभी सुबह का आठ बज गया था और देखिए यहाँ पर हस्बैंड और बेटू दोनों ही उठ गया था। तो बेटू ब्रश कर लिया था और हस्बैंड जो है सुबह सुबह नहा के फिर ड्यूटी जाते हैं, तो इसका नहाना हो गया था। अभी मैंने दोनों को ब्रेकफास्ट दे दिया है और बेटू जो है आज दूध नहीं पिएगा, तो इसको पापा को देख के जो है वो ये खाना ही खाएगा, तो इसके लिए <laughs> मैंने इसको ये ब्रेकफास्ट ही दे दिया था। तो हम सबका जो है नाश्ता पानी हो गया था और ये अभी ड्यूटी के लिए जा रहे हैं। तो इनको आज लंच पे मैंने जो है रोटी सब्जी दे दिया था। सुबह राइस खाया है और नहीं खाएगा और बेटू को मैं लिखने के लिए बिठा दिया था। और अभी मैं खुद के लिए थोड़ा सा टाइम निकाल के आ गई थी फेस पैक बनाने के लिए। बहुत दिन से स्किन केयर करने के लिए सोच रही थी, तो आज फाइनली जाके वो हो रहा है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले मैंने एक टीस्पून के करीब बेसन ले लिया था और एक चम्मच के करीब कार्ड, और यहाँ पर मैं ऐड कर रही थी थोड़ा सा हल्दी पाउडर। तो यहाँ पर जो है कस्तूरी हल्दी पाउडर ऐड करना है, बट मेरे पास नहीं था तो खाने वाला ही हल्दी पाउडर दे दिया है, तो कोई बात नहीं, ये भी हम यूज़ कर सकते हैं। तो उसके बाद यहाँ पर मैंने थोड़ा सा टोमेटो प्यूरी ऐड कर दिया था। अभी जो है फेस पैक को अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो देखिए समर का फेस पैक जो है बहुत अच्छे से हो गया है रेडी। तो अभी मैं क्लिनजिंग कर लूँगी। सबसे पहले स्टेप नंबर वन जो है क्लिनजिंग करना है। तो क्लिनजिंग के लिए यहाँ पर मैंने रॉ मिल्क ले लिया है और एक कॉटन ले लिया है। तो कॉटन की मदद से जो है पूरा फेस पे हम अप्लाई कर लेंगे और साथ ही साथ नेक पे अप्लाई कर लेंगे। और इस रॉ मिल्क से अच्छा सो अच्छा तो क्लिनजिंग हो ही नहीं सकता, तो बहुत ही अच्छा है। वैसे ही हम ये रॉ मिल्क लगाने के बाद फेस को वॉश कर लेंगे तो बहुत अच्छे से फेस ग्लो करते हैं, तो आप लोग देख ही सकते हो। और उसके बाद मैं करने वाली हूँ स्टेप नंबर टू। तो ये फेस पैक को मैं अभी अप्लाई करने वाली हूँ। तो ये इस तरह से जो है राउंड राउंड करके पूरा फेस पे अप्लाई कर लेना है और साथ ही साथ नेक पे भी अप्लाई कर लूँगी। तो ये जो फेस पैक है सच में बहुत ही अच्छा है। तो मैं देख के ही बना रही थी, तो इसीलिए जो है थोड़ा सा आप लोगों के साथ शेयर भी कर दिया था। तो वो लोग बोल रहे थे कि सेवन डेज़ तक इसे यूज़ करने से जो है स्किन बहुत अच्छे से ग्लो करेगा। तो देखते हैं, चलिए सेवन डेज़ चैलेंज है, आज से ही मेरा स्टार्ट हुआ है, तो आज ही एक दिन हुआ है, तो बाकी का सिक्स डेज़ जो है अभी लगाना है। तो ये पूरा फेस पे नेक पे अप्लाई करने के बाद जो है इसे ड्राई होने के लिए हम छोड़ देंगे।
और बाकी का जो थोड़ा सा रह गया था तो इसे तो फेंकूँगी मैं नहीं तो इसीलिए जो है हैंड पे और पैर पे भी अप्लाई कर लिया है मैंने। तो फेस हमारा ग्लो करेगा, साथ ही साथ हैंड और पैर भी तो ग्लो करना चाहिए ना। तो देखिए यहाँ पर जो है मैं अभी दोनों हाथों पे लगा दूँगी। और थोड़ा सा जो है यहाँ पर मेरा सनटैन हो गया है, आप लोग देख ही सकते हो, एक जगह जो है वाइट और एक जगह ब्लैक हो गया है। तो इससे जो है सनटैन भी रिमूव हो जाएगा अच्छे से, टमाटो है तो। और बेसन जो है हमारा तो मतलब स्क्रबिंग का तो बहुत अच्छे से काम काम करते हैं, सबको पता है। और कार्ड तो बहुत ही अच्छा है, वैसे भी कार्ड दे के हम मतलब कार्ड को लगाने के बाद वॉश कर लेंगे तो भी अच्छा अच्छे से ग्लो करता है। तो अभी जो है देखिए फेस को हम पोंछ लेंगे तो फेस जो है ड्राई हो गया था। और मैं ना ये कॉटन का टॉवल लेके क्लीन कर रही हूँ। वैसे तो हम सबको ही पता है जब फेस पैक लगाते हैं और फेस को वॉश करने जाते हैं तो कितना ज़्यादा पानी वेस्ट होता है। और अभी समर का टाइम है तो पानी तो बचा के रखना है, बहुत ज़रूरी होता है, मतलब बहुत ज़्यादा पानी चाहिए। विंटर से ज़्यादा समर में बहुत पानी लगता है हम लोगों को। तो अभी देखिए फेस को मैं अच्छे से वॉश करने के बाद आप लोगों को दिखाती हूँ।
आप लोग देख ही सकते हो स्किन जो है बहुत अच्छे से ग्लो कर रहा है और बहुत ही फ्रेश फील हो रहा है। और पिंपल तो पहले से मेरा था बट स्किन देखिए एक अलग सा चमक ही आ गया है। ये रेमेडी जो है बहुत ही अच्छा है। तो अभी मैं वन डेज़ किया है, बाकी सिक्स डेज़ भी करने वाली हूँ। तो रिज़ल्ट आप लोग के सामने फिर मैं दिखाऊँगी। तो अभी जो है दो स्टेप करना बाकी है, तो इसलिए।
तो वह सच में आप लोगों ने देखा एक दिन में ही स्किन जो है ग्लो कर रहा है। बाकी का सिक्स डेज भी मैं करने वाली हूँ और रिज़ल्ट मैं दिखाऊंगी फिर आप लोगों को। तो अभी जो है स्टेप नंबर थ्री मैंने कर दिया है। यहाँ पर रोज़ वाटर जो है फेस पे अप्लाई कर लिया था और उसके बाद जो है step number four and last करना है, सनस्क्रीन लगाना है। तो यहाँ पर मैं जो है लैक्मे का सनस्क्रीन लगा रही थी। मैं लैक्मे का सनस्क्रीन ही यूज़ कर रही हूँ एक दो साल से, बहुत ही अच्छा है ये सनस्क्रीन, मुझे बहुत पसंद है पर्सनली। तो अभी देखिए फेस जो है एकदम मतलब रिफ्रेश लग रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है। तो देखिए और ग्लो भी कर रहा है। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। Bye bye.